नमस्कार दोस्तो आपका मेरी यूटूब चैनल पे स्वागत है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकोन को प्रेस कर दो और वीडियो को लाइक जरूर कर देना यह जो आपको दिख रहा है वो है CNG स्टेशन तो मैं आज आ क्या क्या यूज होता है तो सबसे पहले यह जो आपको दिख रहा है वो है Compressor Area बोलते है इसको Process Area भी बोलते है यह Compressor और पास में पड़ा है Cascade यह जो आपको दिख रहा है इस वाले में Cascade है और यह Compressor तो इसमें SS की Tubing होती है 3 x 4 की Tubing होती है और 1 x 2 हाफ की मतलब 1 x 2 क मतलब 1 x 2 की Tubing होती है तो मैं इसका भी आपको बताऊंगा सारा मटे यह जो आपको दिख रहे है वो है Compressor की Priority Panel इसको Priority Panel बोलते है इसमें जो आपको दिख रहा है 3 x 3 x 6 और 7 लाइन नीचे की साइड है वो 7 लाइन में यह है कि इसकी 3 लाइन जाएगी dispenser 3 लाइन जाएग और एक लाइन जाएगी फिल पोस्ट पे तो मैं इसका आपको उसमें 3 मतलब 3 dispenser high bank dispenser low bank dispenser और medium bank dispenser और जो कास्केड में जाएगी वो low bank कास्केड medium bank कास्केड और high bank कास्केड और वो जो 7 मी नंबर की है वो है LCV फिल पोस्ट की तो मैं यहाँ से टूबिंग स्टार्ट होती यहां से स्टार्टिंग करते हैं, प्रायोरिटी पैनल से, यह जो दिख रही है, वो है SS की टुबिंग, 3 by 4th की, और 1 by 2, मतलब हाफ की, यह यूज होगी हमारे टुबिंग में सारा लेइंग करने के लिए, और इसके साथ साथ क्या क्या मतेरियल यूज होता है, दूसरा, वो मैं आपको बताता हूँ, कि यह यूज होता है, यह SS की टुबिंग 316 है, इसके उपर रेटिंग लिखा हुआ है, दूसरा मतेरियल में आपको दिखाता हूँ, जो यूज होगा, यह जो आपको दिख रहा है, वो है रिड्डूसर, रिड्डूसर बोलते हैं इसको, यह क्या करता है, 3 by 4th की टुबिंग से 1 by 2 की टुबिंग में कनेक करना हो, तो यह काम में आता है, तो इसको बोलते हैं, रिड्डूसर, अभी दूसरा है, यूनियन, इसको बोलते हैं, यूनियन, जो दो टुबिंग को जोडने के लिए काम आता है, 3 by 4th का भी यूनियन आता है, और 1 by 2 का मतलब हाफ का भी यूनियन आता है तो ये है यूनियन उसके बाद है ये है heavy duty clamp बोलते है इसको clamp जो tubing को पकड़ने के लिए काम आते है, tubing को जकड़ के रखते है ये, ट्रेंच में तो ये भी 3 by 4 के और हाफ के अलग-अलग होते है ये है T, इसको T बोलते है इसका काम है दो tubing जा रही है और आपको तिसरी tubing connect करनी है तो ये काम में आता है उसके बाद है, ये है ball-wall बोलते है इसको ball-wall, जो 3 by 4 का भी होता है और हाफ का भी होता है ये है ball-wall, इसके बाद है NRV इसको बोलते है NRV non-return valve इसके उपर ये जो arrow आपको दिख रहा है, तो वो arrow direction बताता है कि इसी way पे gas flow होगा, return इसमें नहीं आ सकता इसलिए इसको non-return valve बोलते हैं, तो अभी हम tubing start करते हैं ये है priority panel से उतारी हुई, start की हुई tubing, ऐसे priority panel से उतारी जाती है, प्रोपर एक-एक मिटर पे उसको support चाहिए, clamp चाहिए ही चाहिए ये है priority panel की starting, उसके बाद है cascade की, ये देखो आपको cascade की दिख रही है, प्रोपर line में उतारी हुई है, एक-एक मिटर पे support मारा है, एक-एक मिटर पे clamp मारा है, प्रोपर इस तरीके से उतार के trench में डाली जाती है, ये देखो आप, ये जो trench में बिचाई हुए tubing, इसको proper alignment में होना चाहिए है एक-एक भी support उसका उपर निचे नहीं होना चाहिए है, ये जो देखो, ये आप पूरी line में दिख रही है इसके बीच में बॉल-बाल भी लगे दिख रहे होंगे आपको, ऐसे पूरी proper बिचाई जाती है, और उसके जो clamp होते है, वो proper tight किये जाते है, ऐसे बिचाई जाती है, proper, सारी tubing हो जाने के बाद, ये जो आपको दिख रहा है, pipe से हमने सारी tubing में, साते 7 line में, हमने पानी डालके, इसको पानी से भर दिया, tubing को उसके बाद, ये जो है hydro trace का pump है, इससे pressure डाला जाता है, ये जो हमने लगा हुआ है, इसमें जो handle दिख रहा है, आपको, उससे pressure डालेंगे, तो सारी line में, सोड़ा भी पानी रह गया होगा, तो पानी भी चला जाएगा, उसके अंदर और इससे pressure जनरेट होगा, जो हम pressure लेके जाएंगे, 380 बार पे, 380 बार का pressure रहता है, तो थोड़ा ध्यान से करना है इसको, तो अभी इसमें 25 से 30 बार का pressure चड़ा के, एक बार सारे जोइंट आपको चेक कर लेने हैं, जैसे की Union का हो गया, Reducer का हो गया, Bolwal का हो गया, NRV का हो गया, T का हो गया, एक बार सारे जोइंट पे shop solution मार के, इसको अच्छे से चेक कर लेना है कि कई लिकेस तो नहीं है, उसके बाद, फिर आपको इसका 380 बार pressure चड़ाना है, और उसको एक गंटे तक hold करना है, और एक गंटे hold के दर्मियान आपको उसके सारे जोइंट फिर से, फिर से एक बार सारे जोइंट लिकेस चेक कर लेने हैं, swap solution मार के, सारे जोइंट चेक कर लेने हैं, एक गंटे तक इसका टेस्ट रखना है, एक गंटे तक इसको लाइन को प्रेसराइज रखनी है, मतलब टूबिंग को, ठीक है, देखो यो फोटो में यूनियन पे सौप सॉल्यूशन मार रहे हैं, तो जरा सभी लिकेज होगा, तो वो दिखा देगा, घुबारे हो जाएंगे, घुबार इस गेज का फिर से आपको फोटो ले लेना है, टाइम स्टेंप वाला कैमेरे के साथ, उसमें टाइम आ जाएगा, डेट भी आ जाएगा, प्रूफ के लिए ले लेना है, तो फिर क्या है कि गेज में भी दिखाई देगा, कि इसका लिकेज एक गंटे तक जरा सा भी डिटे सारो में इससे नाइट्रोजन डालना है, तो क्या है कि प्रेसर से पानी निकल जाएगा, सारा बाहर और ट्यूबिंग सारी क्लीन हो जाएगी, तो यह नाइट्रोजन डालना भी लास्ट में बहुत जरूरी है, मैं आपको उसका वीडियो दिखाता हूँ, इसमें कि कैसे ड झाल झाल तो यही मेथड है हाइड्रो टेस्ट की यह जो आपको दिख रही है वह एल सीवी एल सीवी है वहाँ से ल सीवी फिल पोस्ट पे गैस आए ठीक है दोस्तो बस यही है दोस्तो को सब्सक्राइब कर देना चैनल को लाइक और कॉमेंट ठोक देना अगर कुछ हो तो कॉमेंट में बता देना तो उसका भी मैं वीडियो बनाके डाल दूंगा थैंक्यू दोस्तों आए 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 आए